सिक्किम में बादल फटने से तभाई मची हुई है बता दे कि इस बाड से सिक्किम के चार जिले मंगन, गैंग टॉक, पांक योग और नामची में बाड से जादा नुकसान हुआ है यहां 22,000 से जादा लोग प्रभावित हुए हैं, वहीं 2000 से जादा लोगों का रेस्क्यू भी किया गया है इसके साथ ही यहां लोगों के लिए करीब 26 रिलीफ कैम्प भी लगाए गए हैं, इन चार जिलों में पानी की पाइपलाइन, सीवेज लाइन और धाइसो से जादा घर तूट गए हैं और इसके साथ ही 11 ब्रिज भी तबाह हो गए हैं बाड के हालाद देखते हुए शिक्षा विभाग ने 15 अक्टूबर तक सभी स्कूल बंद करने के निर्देश दिये हैं, बतादे विभाग ने इससे पहले 8 अक्टूबर तक ही बंद करने की बात पही थी सिक्किम में अचानक आई बाड का कहर लगातार देखने को मिल रहा है, बता दे कि अभी भी एठ्याण में लोग लापता है जिनकी तलाज जारी है जबकि मरने वालों की संख्या बढ़कर 22 हो गई है, वही सरकार का कहना है कि सर्च आपरेशन में तेजी लाई जा रही है सिक्किम के मुख्यस अचीव विजय बूशन पातक ने बताया कि चैप कोस्ट के उपलब्ध आकड़ों के अनुसार सिक्किम के लाचेन और लाचुंग में लगबग 3,000 लोग अभी भी फसे हुए हैं और इसी के साथ करीब 700 से 800 ड्राइवर भी वहां फसे हुए हैं 3,150 लोग जो मोटर साइकल पर वहां गए थे वो भी वहां फसे हुए हैं सेना और वायू सेना के हेलिकॉप्टरों की मदद से सभी को निकालने की कोशिश जारी है सेना ने लाचेन और लाचुंग में फसे लोगों को इंटरनेट पर वायस कॉल के जरिये उनके परिवार वालों से बातचीत भी कराई है राज्यसरकार ने इस घटना को आपधा घोशित किया है उदर प्रजान मंत्री नरेंद्र मोदी ने सिक्किम के हालाच जानने के लिए मुख्य मंत्री प्रेम सिंग से बातचीत की और उन्हें मदद देने का आश्वासन दिया उमीद करते हैं कि सिक्किम में जल्द ही हाला ठीक हो और जो हजारों लोग बेगर हुए हैं उन्हें अपना घर वापस लिले बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए दा नगरी न्यूस मैं सिद्धिका मनोहर सुनी आपके साथ शुक्रिया